सो गाइस आज मैं डिस्कशन करने वाला हूँ वेस्ट बंगाल के बारे में। काफ़ी सारा vecancy आई है, बच्चे के मन में एक ही डाउट होता है, क्या सर मैं फॉर्म फिल कर सकता हूँ या नहीं। रीज़न ये है कि सर मैं वेस्ट बंगाल से बिलोंग नहीं करता हूँ क्योंकि रिक्वायरमेंट काफ़ी आई है ना, उसमें टेंथ पास एंड अगर आप बैचलर डिग्री हैं दोनों बच्चे एलिजिबल हैं, कांस्टेबल और एसआई दोनों को साथ रिक्वायरमेंट आई है। सो एक एक करके हम डिस्कशन करेंगे। काफ़ी सारे बच्चे के मन में एक यही डाउट होता है, क्या इनमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, salary सिलेक्शन प्रोसेस, इवन कौन सा बुक पढ़े, लास्ट ईयर क्या करता है, तो काफ़ी सारा होता है। सो आप लोग मेरे साथ बने रहे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। गाइस आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, नाउ सारा लिंक डिस्क्रिप्शन में है और वहाँ भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो देखते हैं आगे की ओर। नाउ ये मेरे Instagram आईडी है, आप मुझे यहाँ भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं गाइस। सो यहाँ आप देख सकते हैं आप स्क्रीन पे वेस्ट बंगाल पुलिस रिक्वायरमेंट की ओर से बोर्ड की ओर से रिक्वायरमेंट आई है। नौ बाईस तारीख से आप लोग का फॉर्म फिल होना चालू हो जाएगा, बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस एंड ये आप लोग का फॉर्म चलेगा बीस दो दो हज़ार इक्कीस। गैस इस फॉर्म को आप रिलैक्स तरीका भी भर सकते हैं, जैसे मैं और सब में बताता हूँ कि आप फॉर्म आए vecancy आया फॉर्म भरना चालू कर दो, नहीं आप इसे ईजिली मतलब आराम आराम से भी भरे, कोई ऐसे दिक्कत वाली बात नहीं है। नाउ कांस्टेबल का फ़ी मैं बात करूँ यहाँ पे तो एक सौ सत्तर रुपया है। यही अगर मैं बात करूँ एस सी एस टी के लिए तो यहाँ पे जो एस सी एस टी है वो सिर्फ जो आप वेस्ट बंगाल के आपके पास और, और नागरिकता है देन आप आपके लिए ये फैसिलिटी मिलेगा, अदरवाइज़ ये फैसिलिटी आप लोग के लिए नहीं मिलेगा अदर राज्य के लिए। रीज़न ये होता है गैस वेस्ट बंगाल के vecancy में काफ़ी सारे बच्चे जो झारखंड के होते हैं, नौ बिहार के बच्चे भी काफ़ी सारे अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, कुछ तो यूपी, बाकी सटा हुआ तो बॉर्डर के बच्चे तो अप्लाई करते ही करते हैं। नौ कुछ ये मैं आता हूँ नौ हज़ार सात सौ बीस vecancy जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे गैस। यहाँ पे मैं बात करूँ कांस्टेबल का आठ हज़ार छः सौ थर्टी टू vecancy है गैस। जो इसके अलावा मैं अभी जो भी डिस्कशन करूँगा, इसके अलावा जो भी है आप बेझिझक यहाँ भी कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर कमेंट का रिप्लाई दूंगा, जैसे कि मैं और उसका रिप्लाई देता हूँ। प्लीज़ एटलीस्ट एक फ्रेंड को ज़रूर शेयर कर ही दीजिएगा गाइस, क्योंकि हर बच्चे के मन में एक जानने की जिज्ञासा होती है कि क्या कटअप वगैरह क्या थी। ना अठारह से सत्तर साल है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एक एक दो हज़ार इक्कीस को आप अठारह साल पूरे जाने चाहिए और मैक्सिमम सत्ताईस साल पूरे जाने चाहिए। नौ यहाँ पे लिख दिया गया साफ साफ कि आप टेंथ स्कूल होना चाहिए फ्रॉम वेस्ट बंगाल बोर्ड से, ठीक है, with read and write speak आप लोगों को क्या आना चाहिए, बंगाली आप लोगों को आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे लिख दिया गया है गैस कि वेस्ट बंगाल बोर्ड होना चाहिए। ये चीज़ थोड़ा सा गलती कर दिया है गैस, यहाँ पे लिखना पढ़ना तो बहुत बच्चों को आ जाता है, बट यहाँ पे दिया है वेस्ट बंगाल बोर्ड होना चाहिए टेंथ। सो ये प्रॉब्लम वाले क्रिएट है। तो गैस अगर आपके पास ये बोर्ड है तब अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, इस चीज़ को ध्यान लें। नाउ हम आगे देखते हैं सब इंस्पेक्टर की vecancy में। कैसे हम स्पेशली इस दो के लिए वीडियो प्रोवाइड कर चुके हैं, आपका लिंक टेलीग्राम में जॉब प्रोफाइल में होगा। कांस्टेबल के लिए मैंने स्पेशली वीडियो बनाया जिसमें मैं प्रमोशन, जॉब प्रोफाइल, क्या salary होता है, फैसिलिटी क्या होता है, मतलब सारा कुछ डिस्कशन किया हूँ। नाउ एसआई के बारे में शायद मैं डिस्कशन किया हूँ कि नहीं, बट उनके लिए भी मैं वीडियो बनाया हूँ, सारा आपको आ, मिल जाएगा प्ले लिस्ट में गाइस। सो कांस्टेबल के लिए तो मुझे याद है ना, उसमें दस सौ अट्ठासी vecancy जिसमें बैचलर डिग्री होनी चाहिए। यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे आप का ये नहीं मांगते कि आप कोई सा भी बोर्ड हो देन आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे रीड एंड राइट, जाहिर सी बात है आप अगर बंगाल मतलब बंगाल में जॉब करना चाहते हैं तो वहाँ की तो भाषा आपको आना चाहिए, लिखना तो आना चाहिए, क्योंकि आप एक प्रशासनिक सेवा में जा रहे हैं तो उनके बारे में अगर आप वहाँ का जनता का बात आप नहीं समझ पाएँगे तो फिर काम कैसे चलेगा। तो यहाँ पे काफ़ी सारे बच्चे आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। जो भी बच्चा वेस्ट बंगाल से पढ़े हैं मेरे ख्याल से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। नाउ और यहाँ पे मैं बात करूँ यहाँ पे जनरल वाले के कितने कितना vecancy, खैर ये काम का चीज़ नहीं है, काम का चीज़ ये होता है कि सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह क्या है। हाल ही का आप देख सकते हैं कि किस में कितना vecancy है, मतलब आपको एक सीट से होना चाहिए, ये सब क्या आया ये सबसे नहीं मतलब होना चाहिए। फिर भी आप देख लीजिए अपना। हाँ यहाँ पे पूरा चीज़ दिया गया है गाइड डिटेल। यहाँ पे मैं एक चीज़ मैं आप लोग को बताने की कोशिश करूँगा, अगर आपका कांस्टेबल है तो हाइट 160 मांगा है, अगर आप आ, सब इंस्पेक्टर के तो एक सिक्सटी सेवन हाइट मांगा है। देखो गाइस, यहाँ पे मैं फिजिकल के बारे में बता दूँ, अगर आज से आप फॉर्म फिल कर दिए तो नाउ आज से ही आप फिजिकल देना चालू कर दें। रीज़न ये होता है कि बहुत बच्चे ये कोशिश करते हैं यार पहले एग्जाम तो निकल जाए देन हम फिजिकल का तैयारी करेंगे। नहीं, ये बहुत ही बड़ा बच्चे के अंदर है ना एक गलत थिंकिंग होता है कि नहीं, नहीं हो पाता है, पॉसिबल नहीं है कि आप दस दिन बीस दिन में आप अपना फिजिकल या एक मंथ में फिजिकल तैयार कर सकें। थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि आपको पढ़ने में भी टाइम लगा तो फिजिकल करने में भी थोड़ा सा टाइम लगा, तो थोड़ा थोड़ा बीस मिनट या तीस मिनट का आप टाइम निकालें और ज़रूर आप उसको थोड़ा सा अपना फिजिकल में दें, क्योंकि बहुत ज़रूरी है फिजिकल भी। और आप इस फील्ड में तो पूरा फिजिकल ही ज़रूरी है क्योंकि इसमें अच्छा खासा फिजिकल चेक होता है। सो कुछ ये था। नौ ये कुछ आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे गाइस। सो खैर हम यहाँ पे बात करेंगे नौ सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, एलिजिबिलिटी के बारे में ऑलरेडी मैंने बता ही दिया कि आपका अठारह ईयर पूरा जाना चाहिए। सो और बेसिकली बच्चे के मन में एक यही डाउट होता है, मैंने क्वालिफिकेशन वगैरह कुछ जो फैक्ट बात है मैं वही चीज़ बताने की कोशिश करूँगा। देखो यहाँ पे दे रखा है गाइस आप लोग का एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। यहाँ पे दे भी दे रखा है कि जनरल नॉलेज पचास नंबर का पूछा जाएगा, नौ मैथमेटिक्स यहाँ पे तीस नंबर का पूछा जाएगा, रीजनिंग आपका बीस नंबर का पूछा जाएगा, इंग्लिश यहाँ पे दिया नहीं, एक घंटा का रहेगा, एक नंबर का क्वेश्चन रहेगा, टोटल सौ क्वेश्चन होगा, एम जी क्यू होगा, इस चीज़ के देख लें, मतलब प्री एग्जाम होगा। सो कुछ यहाँ पे निगेटिव मार्किंग मतलब ईच वन बाई फोर होगा, यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी दे रखा है। तो कुछ ये आप लोग का एक एग्ज़ाम होगा जो प्री होगा, देख सकते हैं यहाँ पे। सो गैस ये कुछ आप लोग का, ये तो आपका कांस्टेबल का हो गया गैस, ये तो आपका कांस्टेबल का हो गया गैस, ये तो आपका कुछ आ, मैं आप लोग को दिखाने की कोशिश कर दी, ये तो कुछ आपका syllabus हो गया। नाउ यहाँ भी आप मैं बात करूँ तो कौन सा कौन सा बुक आप ले सकते हैं, नहीं ले सकते। तो देखो गैस रीजनिंग के लिए मैं बात करूँ, देखो काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं न्यू स्टूडेंट मेरे ख्याल से नहीं होंगे, अगर होंगे तो आप प्लीज़ मुझे स्पेशली कमेंट कर दीजिएगा, या आप मुझे Instagram पे भी कमेंट कर दीजिएगा, मैं वहाँ भी आप लोग को बताने की कोशिश करूँगा। थोड़ा सा लेट हो जाएगा तो प्लीज़ आप लोग उसके लिए टेंशन ना लीजिएगा। यहाँ पे मैं बात करूँ रीजनिंग के लिए, आप जो पुराने स्टूडेंट हैं जो बुक पढ़ते हैं प्लीज़ आप उसी बुक के पढ़ें। हाँ, जीके में थोड़ा सा आपको जो बंगाली है उनके बारे में नॉलेज होना चाहिए, प्लस बंगाल के बारे में करेंट अफेयर भी आपके नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आप बंगाल के लिए काम करना चाहते हो प्रशासनिक सेवा के लिए, तो उनके बारे में तो एटलीस्ट जानकारी होना चाहिए, ठीक है। जो पेपर होगा दो लैंग्वेज में होगा, यहाँ पे लिखा है बंगाली एंड नेपाली, ठीक है। यहाँ पे दे लिखा है paper will be set is two language, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग देख लीजिए, बंगाली एंड नेपाली। यहाँ तो बंगाली तो ज़रूरी ही है, नेसेसरी है एंड कांस्टेबल के लिए। तो कुछ ये है गाइस। नौ यहाँ पे मैं salary का जिक्र कर दूँ, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे के मन में डाउट होता है कि भाई सिलेक्शन हो ना हो, salary तो ज़रूरी है। तो बीस हज़ार सात सौ से लेके यहाँ पे आप देख सकते हैं अंठावन हज़ार पाँच सौ, ये कुछ आप लोगों का कांस्टेबल का salary है। ना salary का टेंशन ना ले, salary के अलावा भी बच्चे बहुत समझदार होते हैं आज के डेट में। तो खैर मुझे बताना ये सब जरूरी नहीं है। हाँ, बुक के लिए मैं फिर भी बता देता हूँ कौन कौन सा बुक पढ़ ले। देखो गाइस, जीके के लिए आप पढ़ सकते हैं जो ऑलरेडी आप पुराने स्टूडेंट हैं। नहीं, मैं बुक रोक रहा हूँ गाइस, इस वीडियो में बुक नहीं बता पा रहा हूँ। प्लीज़ आप जो वीडियोस पढ़ते हैं तो प्लीज़ पढ़े। मैं नेक्स्ट जब आप लोगों को कमेंट लूँगा तो वहाँ बुक बताऊँगा। किसी रीज़न वजह से मैं बुक आप लोग को रोक रहा हूँ। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ गाइस तो फिजिकल वगैरह का ऑलरेडी मैंने जिक्र कर ही दिया हूँ। नाउ ये कुछ आप लोग का मैं बात करूँ, फाइनल रिटर्न एग्ज़ाम है, ये भी आपको बंगाली एंड नेपाली में होगा। सो ये कुछ दो होगा, प्री और दूसरा एक जिसको आप मेंस बोल सकते हैं। नौ पचासी मार्क का होगा, जहाँ पे आप देख सकते हैं पच्चीस क्वेश्चन, इंग्लिश भी पच्चीस नंबर का होगा और यहाँ पे आप लोग का मैथ भी होगा बीस नंबर का और पंद्रह रीजनिंग भी होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नौ वन मार्क का होगा क्वेश्चन। आप लोग को मैं बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ मैं बात करूँ negative marking for each by one by four है, तो इन दोनों मिलाकर आप लोगों को कुछ सिलेक्शन होगा गैस। सो, यहाँ पे इंटरव्यू भी है, यहाँ पे देख सकते हैं। इंटरव्यू ज़्यादा खास नहीं होगा, बस थोड़ा बहुत पूछेगा ताकि आप लोग बंगाली वगैरह जानते हैं कि नहीं, थोड़ा बहुत वहाँ के प्रशासनिक सेवा के बारे में पूछेगा और ज़्यादा कुछ खास नहीं पूछ सकता है। तो ये कुछ आप लोग का यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद मेडिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जो आप लोग जानते ही हैं। इनके बाद क्या क्या होगा। नाउ गाइस यहाँ पे मैं एक चीज़ बात करूँ तो एप्लीकेशन फ़ी वगैरह ऑलरेडी मैंने डिस्कशन कर चुका हूँ। अब बच्चे के मन में आता है कि सर इसका कटअप क्या थी, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को कटअप बताने से पहले मैं एक चीज़ बता दूँ, थोड़ा सा सब इंस्पेक्टर के बारे में भी बता दूँ। यहाँ भी मैं बात करूँ लेवल टेंथ के तहत बत्तीस हज़ार से लेकर बिरासी हज़ार नौ सौ आपका salary है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अपना salary देखने होता है, क्योंकि बच्चे का सिलेक्शन हो ना हो salary तो ज़रूर जान लेते हैं, क्योंकि बहुत अच्छे salary के लिए भी पढ़ते हैं। खैर मुझे ये सब चीज़ें डिस्कशन नहीं करना चाहिए। सो यहाँ पे भी मैं सिलेक्शन प्रोसेस पे ही आता हूँ। ऑलरेडी मैंने और चीज़ डिस्कशन कर चुका हूँ, जो जो फैक्ट बात है वो डिस्कशन कर चुका हूँ गाइस। सो रिक्वायरमेंट पे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग का टेस्ट होगा जो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। सेम प्रोसेस इसमें भी है, कुछ ऐसा नहीं होगा, बस यही है कि आप लोग का क्वेश्चन होगा वो 200 मार्क का होगा। नौ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सेम कुछ भी आप लोग का चेंज नहीं होगा। इसमें भी आप लोग का जनरल स्टडी, लॉजिकल रीजनिंग वगैरह सेम पूछेगा, जो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे गाइस। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ईजिली तरीका से। आप प्लीज़ उस वीडियो को थोड़ा सा रोक के एंड पूरे नाउ ये वीडियो आप लोग को दो लैंग्वेज होगा, इंग्लिश और बंगाली होगा, ना कि नेपाली होगा।
यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात बोल दिया ना। इसके बाद फिजिकल होगा, फिर आप लोग का फाइनल होगा, 200 मार्क होगा गाइस। सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे पहला के बाद क्या है, फिजिकल टेस्ट होगा, देन सी होगा, फाइनल आप लोगों का कॉम्बिनेशन एग्जाम होगा जो 200 नंबर का होगा। यहाँ पे भी लिखा गया है कि paper is a conversion type इस क्वेश्चन। यहाँ भी आप लोग का 100 मार्क का जनरल स्टडी मतलब जीके होगा एंड 50 मार्क का आपका इंग्लिश होगा एंड पेपर 2 होगा वो आपको इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, नेपाली भी चलेगा, जो 50 मार्क का होना चाहिए, जो 1 घंटा का होगा। यहाँ भी आप देख सकते हैं ये दो घंटा दो घंटा का होगा। तो कुछ अलग अलग है, थोड़ा सा पेपर का मेरे ख्याल से जिस हिसाब से वो सेट कर रहा है उस हिसाब से लग रहा है काफ़ी पेपर का लेवल हाई होने वाला है गाइस। बट ऐसा कुछ नहीं होगा, इस चीज़ को याद रख ले। एक एवरेज टू हाई, ठीक है, एवरेज टू हाई आप इस सबको समझ सकते हैं, मॉडरेट भी नहीं होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पर्सनैलिटी टेस्ट 30 नंबर का होगा, सेम है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि नहीं चेंज है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अपना ये syllabus वगैरह यहाँ पे आप लोग को दे रखा है, जो स्क्रीन पे है वो आपका syllabus वगैरह दे रखा है गाइस। मेडिकल होगा कुछ। नाउ हम कुछ आते हैं काम की बातों पे। नाउ मैं ये जो बता रहा हूँ गाइस, ये एसआई का मैं बता रहा हूँ, एसआई पुलिस का आपका प्रीवियस ईयर कटअप में ले रहा हूँ। यहाँ पे मैं बात करूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जनरल का 118, ओबीसी का 114, तो ये है कुछ यहाँ भी कटअप देख सकते हैं। नाउ ये तो कटअप होगी, बच्चे के मन में एक डाउट होता है कि सर कटअप क्या होने वाली है, ठीक है। ये आप कटअप देख सकते हैं, कुछ आपका last year का कटअप कुछ ये था। देखो इस कटअप का मैं बात करूँ, यहाँ पे मैं एस आई का बात करूँ तो देखो कटअप चाहे एस आई हो चाहे कांस्टेबल हो, हमेशा कटअप जाएगा। मैं जनरल वाले की बात करूँ तो वो seventy percent and seventy five percent। So guys cut off की मैं बात करूँ तो हमेशा कटअप सेवेंटी परसेंट या सेवेंटी फाइव परसेंट के अप्रॉक्सी होते हैं। स्पेशली एस आई का कटअप थोड़ा सा हाई होती है, नौ कांस्टेबल का कटअप थोड़ा सा कम होती है। रीज़न ये होता है कि वहाँ पे सिर्फ सेलेक्टेड बच्चे ही होते हैं। एसआई में अदर राज्य के बच्चे भी फॉर्म फिल कर देते हैं, क्योंकि यहाँ थोड़ा सा सिर्फ उनके बारे में जानकारी होना चाहिए। तो क्योंकि ये होता है यहाँ पर कहीं से भी आप किए हैं, एसआई में थोड़ा सा कांस्टेबल में ये दिक्कत है कि यहाँ पे आप लोग का बोर्ड होना चाहिए टेंथ, इसीलिए, ठीक है। तो कुछ ये होने होने वाला है कटअप। ना आप अगर S C S T O B C में है तो दो चार परसेंट आप कम मान सकते हैं। तो कुछ कटअप ऐसा ही जाता है गाइस। ना मैं बताऊं यहाँ पे कि यहाँ पे मैं बात करूँ वेस्ट बंगाल का कांस्टेबल का मैं बात करूँ, कटअप का मैं बात करूँ प्री का, तो यहाँ भी कुछ ऐसे ही देखने को मुझे मिल रहा है कि ये एक्सपेक्टेड रूप में मैं बनाया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते देख देख सकते हैं सेवेंटी टू और seventy five percent, sixty two seventy and sixty two इतना कुछ अप्रॉक्स यहाँ भी कुछ कटअप होने वाली है। ना ये प्री है, जब फाइनल बनेगा तो इसे कुछ कम परसेंटेज आपको देखने को मिलेगा फाइनल में गाइस, थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा वेरियस होगा होगा ठीक है। तो ये कुछ आप लोगों का कट ऑफ होने वाली है गाइस। सो आज के लिए यही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। So thank you and bye bye, have a nice day and take care. अपना ख्याल रखिए, मन लगा के पढ़िए, आगे बढ़ते रहिए लाइफ में।